हेलो स्टूडेंट्स, हमें अपने दैनिक जीवन में बहुत बार ऐसे वाक्य बोलने पड़ते हैं जिनके लास्ट में करना पड़ेगा, करनी पड़ेगी या करने पड़ेंगे इत्यादि आता है। इन वाक्यों के द्वारा हम यह कह रहे होते हैं कि किसी व्यक्ति को भविष्य में कोई कार्य करना पड़ेगा। इस तरह के सेंटेंस इस प्रकार के होते हैं, जैसे तुम्हें उसकी मदद करनी पड़ेगी, मुझे उसको पत्र लिखना पड़ेगा, सोहन को माफ़ी मांगनी पड़ेगी। तो आज हम इस वीडियो में यही देखने वाले हैं कि इस प्रकार के सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करते हैं। तो इस प्रकार के सेंटेंसेस को जब भी हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं तो हम इस प्रकार का ये स्ट्रक्चर यूज करते हैं। सबसे पहले हम लगाते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब वो पर्सन जिसको भविष्य में कोई कार्य करना पड़ेगा। उसके बाद हम सेल लगाते हैं या विल लगाते हैं, उसके बाद हैव लगाते हैं, उसके बाद टू लगाते हैं और टू के बाद जो वर्ब होती है उसकी फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। ध्यान रहे, अगर हमारा सब्जेक्ट हम है, हम या मैं, या हम इंग्लिश में ये मान लें कि अगर हमारा सब्जेक्ट आई या वी है, ठीक है, आई या वी अगर हमारा सब्जेक्ट बनता है तो हम शैल का यूज करेंगे, अदरवाइज हम विल का यूज करेंगे। ये हमें ध्यान रखना है। तो चलिए अब कुछ सेंटेंस लेते हैं, जैसे तुम्हें उसकी मदद करनी पड़ेगी। अब लास्ट में देखिए करनी पड़ेगी आ रहा है, तो हम इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए ये स्ट्रक्चर लगाएंगे। तो सबसे पहले लगाएंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मीन्स कि किसको मदद करनी पड़ेगी, तो तुम्हें मदद करनी पड़ेगी, तो सबसे पहले लिखेंगे तुम्हें की इंग्लिश, तो ये हो जाएगी यू। उसके बाद हम लगाएंगे विल हैव टू, तो ये देखिए विल हैव टू, ठीक है। उसके बाद वर्ब लगाएंगे। वर्ब यहाँ पे क्या है, मदद करना, तो मदद करना को कहते हैं हेल्प, तो हमने लगा दिया यहाँ पे हेल्प। उसके बाद बाकी का सेंटेंस। एक और सेंटेंस लेते हैं, जैसे मुझे उसको पत्र लिखना पड़ेगा, तो इसके लास्ट में देखिए लिखना पड़ेगा, तो किसको लिखना पड़ेगा, मुझे, तो शुरू में लिखेंगे आई, और आई के बाद जैसे मैंने बताया था अगर हमारा सब्जेक्ट आई या वी हो तो हम शैल हैव टू का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा शैल, उसके बाद हैव टू, उसके बाद लिखना। लिखना को इंग्लिश में क्या कहते हैं, राइट, ये वर्ब है हमारी, तो यहाँ पे हमने लिख दिया राइट। उसके बाद बाकी का सेंटेंस। उसके बाद है सोहन को माफ़ी मांगनी पड़ेगी। अब इसमें भी देखिए मांगनी पड़ेगी, तो इस सेंटेंस को भी इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए हम इसी स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। तो किसको माफ़ी मांगनी पड़ेगी, सोहन को, तो सबसे पहले लिखेंगे सोहन, उसके बाद विल, उसके बाद हैव टू। अब माफ़ी मांगना को कहते हैं बैग, तो ये हो जाएगी हमारी वर्ब, और उसके बाद बाकी का सेंटेंस। तो इस तरह से हम ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए इस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं।
चलिए कुछ और सेंटेंस लेते हैं, जैसे उसे मेरी आज्ञा माननी पड़ेगी, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? He will have to obey me. किसको आज्ञा माननी पड़ेगी? उसे। तो सबसे पहले हमने लिखा ही, उसके बाद विल, उसके बाद हैव टू, उसके बाद आज्ञा मानना को कहते हैं ओबे, तो ये हमारी हो गई वर्ब, और उसके बाद बाकी का सेंटेंस। अगर ये सेंटेंस नेगेटिव हो तो हमें क्या करना है? अगर नेगेटिव सेंटेंस होगा तो जो हम शैल हैव टू ये यूज करते हैं या विल हैव टू ये यूज करते हैं, ठीक है। तो या तो हमें ये यूज़ करना होता है या ये यू. तो अगर नेगेटिव सेंटेंस हो हमारा तो हमें ये शैल या विल इनके बीच में नोट रखना होता है। अगर हम शैल हैव टू यूज़ कर रहे हैं तो शैल के बाद में नोट, अगर हम विल हैव टू यूज कर रहे हैं तो हमें विल के बाद में नोट रखना पड़ता है, अगर हमारा सेंटेंस नेगेटिव होता है तो। अब देखिए ये सेंटेंस नेगेटिव है, उसे मेरी आज्ञा माननी, उसे मेरी आज्ञा नहीं माननी पड़ेगी, तो किसको नहीं माननी पड़ेगी? उसे। ये हो गया सब्जेक्ट, उसके बाद विल, उसके बाद नहीं माननी पड़ेगी तो देखिए विल के बाद नोट है, ठीक है, उसके बाद हैव टू लगाना है, उसके बाद वर्ब, उसके बाद बाकी का सेंटेंस। अगर ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो तो ये ऐसा होता, क्या मुझे तुम्हारी आज्ञा माननी पड़ेगी? तो ऐसे में क्या करना है कि जो ये शैल है, ठीक है, शैल या विल जो भी आप लगा रहे हैं, इसको आपको सब्जेक्ट से पहले रखना पड़ेगा, कर्ता से पहले रखना पड़ेगा। तो इस सेंटेंस में कर्ता है हमारा आई, इस सेंटेंस में कर्ता है हमारा आई, आई से पहले हमने रखा शैल क्योंकि आई के साथ शैल का यूज होता है, और हैव टू सब कर्ता के बाद रखना है, तो हैव टू ये वर्ब हो गई और बाकी का सेंटेंस लास्ट में क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं, तुम्हें यह कार्य करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, लास्ट में करना पड़ेगा आ रहा है, तो सबसे पहले लिखेंगे तुम्हें, तो ये हो जाएगा यू, उसके बाद विल, उसके बाद हैव टू, उसके बाद वर्ब और उसके बाद बाकी का सेंटेंस। नेगेटिव अगर होगा यही तो हम सिर्फ विल के बाद में नोट लगा देंगे, बाकी हमारा सेंटेंस सेम रहेगा। अगर इंटेरोगेटिव होगा तो ये होगा क्या मुझे यह कार्य करना पड़ेगा, तो ये जो शैल या विल जो भी यूज कर रहे हैं वो कर्ता से पहले यूज करेंगे, तो ये हमारा सब्जेक्ट है मीन्स कर्ता, ठीक है, इससे पहले शैल यूज करना है, उसके बाद हैव टू और उसके बाद बाकी का सेंटेंस लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इसी प्रकार देखिए दुकानदार को सामान वापस लेना पड़ेगा, किसको सामान वापस लेना पड़ेगा? दुकानदार को। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? द शॉपकीपर, उसके बाद विल हैव टू, अब वापस लेना को कहते हैं टेक बैक, ठीक है, क्या वापस लेना पड़ेगा? द गुड्स, ये हो गया सामान। अगर ये सेंटेंस नेगेटिव होता तो इस विल के बाद यहाँ पे नोट होता, तो देखिए यहाँ पे नोट लगाया है, बाकी सेंटेंस सेम है। अगर ये क्या दुकानदार को सामान वापस लेना पड़ेगा, अब ये इंटेरोगेटिव हो गया, तो हम जो ये विल या शैल यूज कर रहे हैं ये सब्जेक्ट से पहले यूज करेंगे, तो ये हमारा सब्जेक्ट द शॉपकीपर, इससे पहले विल हो गया, इसके बाद में हैव टू और बाकी का सेंटेंस हो गया।
नेक्स्ट है, तुम्हें दिल्ली जाना पड़ेगा। अब इसमें हम देखिए जाना पड़ेगा तो किसको जाना पड़ेगा? तुम्हें। सबसे पहले हम लिखेंगे यू, उसके बाद will have to, उसके बाद गो टू दिल्ली। अगर ये नेगेटिव होता तो इस विल के बाद नोट होता, तो यहाँ पे देखिए विल के बाद ही नोट लगा हुआ है। उसके बाद अगर ये इंटेरोगेटिव होता तो क्या मुझे दिल्ली जाना पड़ेगा, तो ये हो गया सब्जेक्ट, इससे पहले सेल और इसके बाद हैव टू, उसके बाद गो टू दिल्ली, बाकी का सेंटेंस। लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाना ना भूलिएगा। तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो जिसमें हमने सीखा कि अगर हम ये बताना चाहें कि किसी पर्सन को भविष्य में कोई कार्य करना पड़ेगा तो ऐसे सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Happy learning, bye bye.